ABPS NEWS.
नमस्कार, आप देख रहे हैं ABPS NEWS. मैं शिल्पी त्रिपाठी एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ हमारे खास कार्यक्रम विधायक जी चले गांव की ओर में। आज हमारे साथ मौजूद हैं सवायज सवायजपुर से भाजपा विधायक माधवेंद्र प्रताप सिंह जी, जो अपने क्षेत्र से पहली बार विधायक हैं और सत्ताईस हज़ार वोटों से जीते हैं। आइए उनसे बात करते हैं गाँव के विकास को लेकर। विधायक जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम।
जी, बहुत धन्यवाद आपका।
विधायक जी, ये बताइए कि आज के समय में जो रोजगार इतना बड़ा मुद्दा है, इसको लेकर आप क्या कहेंगे?
बिल्कुल, रोजगार एक समस्या तो है ही जो हमारे नौजवान हैं उनके लिए, लेकिन हमारी सरकार बहुत बड़े काम कर रही है, चाहे वो केंद्र की सरकार हो चाहे प्रदेश की सरकार हो। पूरा फोकस अभी कल ही मुख्यमंत्री जी ने घोषणा की, चार लाख नौकरियां सरकारी क्षेत्र में दी जा रही हैं और स्वरोजगार के लिए बहुत बड़े कदम सरकार उठा रही है, जिसमें कुटीर उद्योग से लेकर तमाम योजनाएं दी गई हैं इसके डेवलपमेंट की।
जो आपने बताया कि चार लाख नौकरियां सरकारी विभाग में दी जाएंगी, ये कौन कौन से डिपार्टमेंट में दी जा रही हैं?
इसमें सभी विभाग हैं जिनमें कम कमी है। उसमें नंबर एक पे पुलिस है, शिक्षा विभाग है, आपका कोऑपरेटिव सेक्टर है, कृषि विभाग है, आपका ये सभी विभागों में लगभग जितने भी उत्तर प्रदेश सरकार में एक लाख है पूरी भर्ती की जा रही है।
विधायक जी, जैसे कि बात करें किसानों की, तो किसानों की जो दुर्दशा है वो किसी से छुपी नहीं है, तो ऐसे में जो किसानों के लिए सरकार क्या क्या योजनाएं चला रही है?
किसानों के लिए बहुत सारी सर, सरकार की स्कीम है और पहली बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार जब से केंद्र में बनी है, हमारे प्रधानमंत्री जी लक्ष्य लेकर के चल रहे हैं। समयबद्ध कार्यक्रम उन्होंने दिया है कि 2022 में हम अपने किसानों के इनकम को दुगना करेंगे। उसमें कृषि आय बढ़ाने के लिए सरकार की सुविधाएं हैं, छूट है, डायरेक्ट बेनिफिट सरकार देने जा रही है। इस तरीके की सिंचाई की सुविधाएं सरकार उपलब्ध करा रही है। ऐसी बहुत सारी योजनाएं सरकार ने दी।
जैसे कि आपने कहा कि 2022 तक किसानों की जो आय है वो दुगनी की जाएगी, तब तक किसान क्या करेगा?
नहीं, 2022 में दुगनी होगी, लेकिन उसका कार्यक्रम तो पहले दिन से शुरू है, जब से भारत सरकार बनी हुई हमारे प्रधानमंत्री जी ने किया और उत्तर प्रदेश की सरकार बनी, हमारे मुख्यमंत्री जी किसानों की इनकम बढ़ाने के लिए पूरी तरीके से संकल्पित हैं। सारी योजनाएं किसान समर्पित है। हमारे यहाँ ज़्यादातर सत्तर परसेंट बजट गांव के विकास के लिए दिया गया है।
जी विधायक जी, जैसे कि आपने बताया जो बजट दिया गया है, जो किसानों का जो कर्ज माफ़ी की बात थी, तो ये जो कि, किसानों का जो कर्ज माफ़ हुआ है, फिर भी किसान उसके तले दबाई हुआ है, वो फिर भी अपनी जो उसकी मूलभूत सुविधाएं हैं वो अपने उसकी लाभ नहीं उठा पा रहा है, जो योजनाएं चल रही हैं इस समय पे।
देखिए, किसानों की स्थिति तो खराब है ही है, पूरे देश के किसानों की स्थिति खराब है।
तो इस जो किसानों की स्थिति खराब, इसका क्या कारण है?
इसका कारण पिछली सरकारों की देन है, जो उन्होंने किसानों पर ध्यान नहीं दिया, किस खेती पर ध्यान नहीं दिया, गांव पर ध्यान नहीं दिया, जिससे पहले की सरकारें नहीं है।
हमारे देश में और प्रदेश में पूरे कृषि सेक्टर चौपट हो गया और किसानों की जो उन्नति होनी चाहिए तो वो नहीं हो पाई। आज हमारे प्रधानमंत्री जी ने तय किया है कि किसानों को डेढ़ गुना अभी मूल्य खरीफ फसल से ही देने जा रहे हैं, प्रदेश में भी देने जा रहे हैं। पहली बार उत्तर प्रदेश सरकार ने अपने दम से इतना बड़ा कर्ज माफी का कार्यक्रम शुरू किया, कर्ज माफी की गई, किसानों को पुनः नए लोन दिलाए जा रहे हैं। इस तरीके से उनकी स्थिति में हम लोग ठीक करेंगे, आगे बढ़ाएंगे।
और विधायक जी, जो शिक्षा की बात करें तो जो स्कूल हैं उनकी स्थितियाँ आज बिल्कुल भी सही नहीं है। जो स्कूल बच्चे जिनको लोग कहते हैं कि जो वो ड्रेस दी गई है, बहुत सारे ऐसे बच्चे अब भी हैं कि उनको ड्रेस नहीं मिल पाई है, वो अभी ज़मीन में ही बैठ के पढ़ाई कर रहे हैं। इसका कोई खास कारण?
जी हाँ, ये भी सत्तर साल देश को आज़ाद हुए हो गए, ज़्यादातर हमारे यहाँ कांग्रेस और उनके सहयोगी दलों की सरकारें रही हैं और उन्होंने इस बुनियादी विकास शिक्षा का नहीं किया। आज हमारी सरकार प्रदेश में बनी, हमारे मुख्यमंत्री माननीय योगी जी ने सबसे पहला ध्यान गांव के शिक्षा और बच्चों पर दिया। गरीबों के बच्चे अच्छे स्कूलों में पढ़े, उनकी व्यवस्था ठीक की जा रही है। दो दो ड्रेसें उनको दी गई, जूते, मोजे, स्वेटर और बस्ते दिए गए, किताबें दी गई, उनको स्कॉलरशिप दी जा रही है। ये सारे विकास पर ध्यान है। उनको गुणवत्तापूर्ण खाद्यान्न भोजन मिड डे मील सरकार देने का प्रयास कर रही है। आज सरकार का चौंसठ हजार करोड़ का बजट हमारे उत्तर प्रदेश सरकार ने शिक्षा पर खर्च करने जा रही है।
ये तो बात हो गई कि ड्रेस दी गई है, स्कॉलरशिप दी जा रही है, ये सब बात हो गई। जो स्कूल की साफ सफाई की बात है और जो वहाँ शिक्षकों की जो कमी है वो कैसे दूर होगी?
जी, इसके लिए सरकार भर्ती करने जा रही है, शिक्षकों की कमी दूर हो रही है और जो अच्छे विद्यालय हैं, सरकार ने तो अब अंग्रेजी माध्यम से भी दस परसेंट स्कूलों को तय किया है कि दस परसेंट स्कूल हम अंग्रेजी माध्यम से चलाएंगे, ये भी सरकार ने आदेश कर दिया।
जैसे आपने कहा कि शिक्षकों की भर्ती की होने जा रही है, जो पहले उस टाइम पे जगह निकली थी बीटीसी के उस पर, उसमें कई छात्र जीत भी गए थे। जो बैक पेपर आया था उसमें कि जिन्होंने मुकदमा किया था वो जीत भी गए थे। तो इसमें गांव के लोगों के लिए कहाँ तक ये मानेंगे कि उनके साथ न्याय हो रहा है?
पूरी तरीके से समर्पित सरकार है और पहली बार हमारे मुख्यमंत्री जी ईमानदारी से पूरे प्रदेश में काम कर रहे हैं और न्याय देने के लिए संकल्पित है। सरकार गांव, गरीब, किसानों, मजदूरों के लिए समर्पित सरकार है और पूरी तरीके से उनको न्याय दिला करके रही है। ये मंशा हमारी सरकार के, हमारे प्रधानमंत्री जी की और हमारे मुख्यमंत्री जी की।
जो बात है कि जब सरकार बनने के टाइम पे प्रधान माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा था कि अच्छे दिन आएंगे, तो अच्छे दिन तो कहीं इस समय दिख नहीं रहे हैं। तो आप बताइए मैं अच्छे दिन हैं कहाँ?
देखिए, एक नज़र होती है देखने की। आप देखें जितनी भी योजनाएं भारत सरकार ने सौ से अधिक योजनाएं शुरू की हैं,
कौन कौन सी योजना है?
उनमें हम पांच सात योजनाएं जो गरीबों के लिए गरीब कल्याणकारी योजना है, आप उसमें देखिए सबसे हमारे जनधन खाते खोले गए, बत्तीस करोड़ खाते अब तक जनधन खाते खोले जा चुके हैं। हमारे यहाँ शौचालय, माँ बहनों की दिक्कत होती थी गांव में खुले में शौच जाने के लिए शौचालय बनवाए जा रहे हैं। जितने गरीब लोग हैं सबको निःशुल्क शौचालय बनवाने का लक्ष्य लेकर के हमारे प्रधानमंत्री चल रहे हैं। पहली बार समयबद्ध कार्यक्रम लेकर के हमारे प्रधानमंत्री जी चल रहे हैं। गाँव में आवास की समस्या थी, उसका एक टाइम तय कर दिया, दो हज़ार बाईस तक सबको आवास पक्का मकान दे देंगे।
अपने यहाँ गैस खाना बनाने की कितनी दिक्कत होती थी माँ बहनों के लिए, और आप समझिए कि चूल्हे पर खाना बनाना बहुत मुश्किल होता, विशेषकर गांव में जब बरसात के समय में लकड़ी गीली होती थी, कंडे गीले होते थे, खाना बनाने में का आप कल्पना करिए कितना कष्ट होता था। आज उज्ज्वला गैस कनेक्शन तीन करोड़ से ज़्यादा गैस कनेक्शन बांटे जा चुके हैं और उज्ज्वला प्लस योजना एक शुरू करी गई जिसमें आठ करोड़ और नए कनेक्शन आने वाले समय में बांटे जाएंगे। इसी तरीके से जो हमारा प्रधानमंत्री दुर्घटना बीमा है, प्रधानमंत्री पारिवारिक बीमा है, प्रधानमंत्री सिंचाई योजना है, ये सब गरीब कल्याण की योजना है। इन सारी पांच सात योजनाओं को ही यदि अब सही तरीके से लागू हो जाएंगे तो अच्छे दिन तो इनसे बढ़ के कुछ हो नहीं सकता।
विधायक जी, जैसे कि आपने कहा कि हमारी जो आपकी जो सरकार है वो किसानों के लिए के लिए वो बहुत सारी चीज़ें दे रही है, जैसे शौचालय बनवा रही है। जो बहुत गरीब है इंसान है, जब वो उसके पास खाने को नहीं है तो वो शौचालय में जाके करेगा क्या?
खाने में तो खाद्यान्न गारंटी योजना लागू की, उसको पूरी तरीके से उत्तर प्रदेश में हमारे मुख्यमंत्री जी लागू करना चाहते हैं, जिसमें भ्रष्टाचार था, करप्शन था, उसको खत्म कर रहे हैं और पहली बार उनको ऑनलाइन सिस्टम बनाया, खाते खुलवा गए, महिला मुखिया के नाम से कार्ड बनाए जा रहे हैं और सबको अंत्योदय और बीपीएल कार्ड मिलेंगे। गांव में अस्सी परसेंट लोगों को इसकी सुविधा मिल रही है। कोई भी अब प्रदेश में भूखों नहीं मर सकता जब तक उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार है।
विधायक जी, ये तो बा, बात करें ये तो स्कूलों की और ये जो अस्पताल के उस पर बाद में पूछना चाहूँगी, जो अस्पताल हैं गांव में उसमें तो साफ़ सफाई कुछ दिखती नहीं है, और जो डॉक्टर हैं वो जो शहर के डॉक्टर हैं वो गांव में जाना नहीं चाहते हैं या सरकार इस पर कोई ध्यान नहीं दे रही है?
जी, अस्पतालों में दिक्कत थी और पिछली सरकारों में के कारण ये दिक्कत आई है, वहाँ पर भर्तियाँ नहीं की गई, सरकारी डॉक्टरों की बहुत बड़ी कमी थी। अभी हमारे सरकार ने सरकारी डॉक्टरों की जो उनकी कार्यकाल है वो बढ़ाया है, उनकी उम्र बढ़ाई है कार्यकाल की, और उसके अलावा नई भर्तियां सरकार करने जा रही है, लगभग तीन हज़ार नई भर्तियां हैं। उसके अलावा जो हमारे बीएमएस डॉक्टर हैं उनको भी ट्रेनिंग दे करके एक साल की और सरकारी और प्राथमिक पीएचसीओ पर उनको तैनाती दी जाएगी। इस तरीके की जो डॉक्टर्स की कमी हो वो सरकार आने वाले एक दो सालों में पूरी तरीके से खत्म कर देगी।
जी विधायक जी, और विधायक जी जो सबसे बड़ा ये एक बात मैं पूछना चाहूँगी आपसे कि जो गोरखपुर से माननीय मुख्यमंत्री योगी जी की जो हार हुई थी, इसका कारण क्या था?
इसका कारण अत्यधिक आत्मविश्वास था। भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता मान रहा था कि हम जीत रहे हैं। जिस तरीके से योगी जी के नेतृत्व में प्रदेश सरकार काम कर रही थी, वो भी खुशी में लोग गए और भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता अत्युत्साह में वोट डालने नहीं गए। आप देखें जो वोट ऑफ परसेंटेज जो कम हुआ उसके कारण हम लोग हारे और कोई बड़ी बात नहीं है।
तो जिस गांव से माननीय मुख्यमंत्री योगी नाथ आदित्यनाथ पांच बार सांसद रह चुके हैं, उस गांव की हालत ऐसी है जैसे अदर गांव की भी इससे बुरी हालत नहीं होगी। तो उस, जब उस गांव की हालत ऐसी है तो और गांव के बारे में आप क्या कहेंगे?
ये देखिए पूरे पूर्वांचल की हालत खराब है। पूर्वांचल का विकास हुआ ही नहीं, बुंदेलखंड का विकास हुआ नहीं, सरकारों ने केवल वोट लिया और अपने घर भरे। आप देखें, कल्पना करिए कैसी सरकारें बनी जिन्होंने अपने परिवार में सारे पद बांट लिए, अपनी सारी लाल बत्तियां आप लोग खुद मीडिया में चलाते थे।
वो दूसरी तरफ अन्य दल हैं जो पैसे लेके टिकट बांटते हैं, गरीबों को टिकट नहीं मिल सकते। जब आप समझिए माफिया चुन के जाएंगे, गुंडे चुन के जाएंगे, अपराधी चुन के जाएंगे, तो वो अपना भला करेंगे, वो समाज का भला नहीं कर सकते। पहली बार ये देश में हुआ कि अच्छे लोग चुन करके आए हैं और हमारे मुख्यमंत्री जी पूर्वांचल से, हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी पूर्वांचल से, हमारे प्रधानमंत्री जी पूर्वांचल से चुन के गए हुए, इसलिए पूरा पूर्वांचल का विकास करने का लिए समर्पित है भारतीय जनता पार्टी की सरकारें। और पूर्वांचल में विकास होगा, वहाँ की गरीबी दूर होगी, वहाँ के लोगों को बुनियादी सुविधाएं मिलेंगी।
ये जो विकास की बात आप कर रहे हैं, कब तक हो जाएगा विकास?
ये निश्चित रूप से विकास एक क्रम होता है, ये तो कभी खत्म नहीं हो सकता। लेकिन जिस तरीके से विकास का पैसा बीच में मारा जाता था, गरीबों का पैसा उनके हक तक नहीं पहुंच पाता था, वो सही तरीके से उनके पास पहुंचने लगा। आप खाते खुला के डायरेक्ट बेनिफिट उनके खाते में जा रहा है, उज्ज्वला कनेक्शन बिना पैसे को उनको मिल रहा है। इस तरीके की जो सुविधाएं, भ्रष्टाचार था वो खत्म कर दिया हमारे प्रदेश में हमारी सरकार ने, मुख्यमंत्री जी ने खत्म किया, केंद्र में प्रधानमंत्री जी ने खत्म किया। तो जो पूरा उनका हक था गरीबों का, वंचितों का, शोषितों, पीड़ितों का, वो उनको उनका हक मिलेगा, तो निश्चित रूप से वो विकास में आगे बढ़ेंगे।
आप आपको ऐसा क्या लगता है कि गांव में ऐसी कौन कौन सी चीज़ें होनी चाहिए जो आम इंसान खुशहाल ज़िंदगी जी सके और अपने परिवार को खुश रख सके?
देखिए, गांव जब तक हमारे सही तरीके से केंद्र नहीं बनेंगे विकास के, तब तक हम गांव का विकास नहीं कर सकते। गांव से शहरों में पलायन होता रहता है। जितने लोग आधुनिक हो जाते हैं, जो संपन्न हो जाते हैं, वो गांव छोड़ जाते हैं। जब गांव के में बुनियादी सुविधाएं मिलने लगेंगी, बिजली, पानी, सड़क जैसी बुनियादी सुविधाएं होंगी, तो गांव के संपन्न लोग गांव में रुकेंगे, वो गांव में रोजगार डालेंगे, उससे नए लोगों को रोजगार मिलेगा और गांव का विकास होगा।
जी विधायक जी, ये तो थी बात स्कूलों की। जो गोरखपुर की जो यूनिवर्सिटी है, सबसे बड़ी बात तो वहाँ है। वहाँ के जो वहाँ की जो गर्ल्स हैं, वहाँ के गर्ल्स स्टूडेंट्स ने बताया है कि वहाँ के जो टॉयलेट है वहाँ साफ़ सफाई नहीं है, पानी की तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत है। इस पर क्या कहेंगे आप?
पानी की पूर्वांचल में तो दिक्कत नहीं है, लेकिन हाँ टॉयलेट कहीं कहीं गंदे हैं, वो स्थानीय व्यवस्था के कारण गंदे हैं, वहाँ लोकल जो व्यवस्थापक हैं उनके कारण गंदे हैं। स्कूलों के भी, प्राइमरी स्कूलों में भी टॉयलेट गंदे हैं, लेकिन मुख्यमंत्री जी ने पुनः ये अभियान शुरू किया जो हम लोग ओडीएफ जिलों को करने जा रहे हैं, उसमें स्कूलों में नए टॉयलेट बनवा रहे हैं और उसमें वाटर का सिस्टम, पानी की ड्रेनेज व्यवस्था सही करके अच्छे टॉयलेट बनवाएंगे। ये शुरुआत हो गई इसकी प्रदेश में।
और वहाँ के स्टूडेंट का ये भी कहना है कि जिस एलएलबी डिपार्टमेंट में कभी किसी टाइम पे 24 टीचर हुआ करते थे, वहाँ पे आज सिर्फ तीन टीचर रह गए हैं। इसका क्या क्या कारण है?
जी, शिक्षकों की कमी है, पूरे प्रदेश में शिक्षकों की कमी है और पिछली सरकारों ने इतना भ्रष्टाचार कर दिया था, जो आयोग थे, शिक्षक चयन आयोग, सारे आयोगों में बेईमानी से भर्तियां हुई, उन पर कोर्ट ने बार बार रोक लगाई और आप समझिए कि हाई कोर्ट तक जब मामला पहुंचा, सुप्रीम कोर्ट तक मामला पहुंचा, सीबीआई जांचें हुई, केवल कारण यही था सरकारें भ्रष्टाचार कर रही थी, नियुक्तियों में पारदर्शिता नहीं थी, गलत लोगों को मनमाना चयन करना चाहते थे, इस कारण आज शिक्षकों की कमी है, लेकिन बहुत जल्दी वो कमी हमारी सरकार दूर कर देगी।
जी विधायक जी, आप हमारे चैनल के माध्यम से जनता को कोई संदेश देना चाहेंगे?
जी, बहुत मैं आभारी हूँ आपका चैनल का और मैं पूरे प्रदेश की जो अमन चैन की जो व्यवस्था है, मैं चाहता हूँ प्रदेश खुशहाल हो और प्रदेश के लोग जाति समाज व्यवस्था से दूर हट करके प्रदेश के विकास की तरफ देखें और अच्छे लोगों को चुनेंगे तो निश्चित रूप से प्रदेश का प्रदेश का भला होगा। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद विधायक जी आपका। तो ये तो थे सवायजपुर से भाजपा विधायक माधवेंद्र प्रताप सिंह जी, जिन्होंने हमें गांव के विकास को लेकर बातें बताई। ABPS न्यूज़ में आज के लिए बस इतना ही। आप शिल्पी को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।